नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं डॉक्टर अमित चक्रवर्ती, मैं साइकॉन ग्रुप ऑफ कंपनीज का डायरेक्टर हूं और portable UPVC window manufacturing machines का इन्वेंटर हूं। अगर आप यूपीवीसी विंडो और डोर बनाने का फैक्ट्री बिठाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग फुल्ली पोर्टेबल यूपीवीसी विंडो और डोर का मशीन्स बनाते हैं। उसे चलाने के लिए आपको पूरी तरह से ट्रेन करवा देते हैं और उसके साथ-साथ आपको पूरे भारत का रॉ मटेरियल सप्लायर्स का पूरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी दे देते हैं ताकि आपको आपका फैक्ट्री शुरू करने में कोई भी दिक्कत ना आए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं व्हील्स को लेके, यानी यूपीवीसी विंडोज़ और डोर्स स्लाइडिंग टाइप में नीचे लगने वाले चक्के के बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं, कौन सा वाला लगाने पर हमारा फ़ायदा है, कौन सा वाला लगाने पर हमारा नुकसान है और इसके कितने प्रकार होते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले सिंगल व्हील। सिंगल व्हील एक चक्का रहता है छोटा वाला और इतना छोटा सा एक चक्का होता है जिसको यूजुअली स्लाइडिंग विंडोज़ के पल्ले में यूज़ किया जाता है और जिसमें सिंगल ग्लास लगता है उसी में यूज़ किया जाता है। ये डबल ग्लास के पल्ले में यूज़ यूजुअली नहीं किया जाता है। कोई कोई लोग इसे डोर्स में भी यूज़ करते हैं, पर डोर्स में यूज़ करने के लिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका डोर का पल्ला चौड़ाई में साढ़े सात सौ मिलीमीटर और हाइट में 1800 मिलीमीटर के ऊपर ना हो। और जब भी आप इसे डोर्स में यूज़ कर रहे हैं तो तब आपको नीचे दो रोलर्स के बजाय आपको चार रोलर्स यूज़ करने पड़ेंगे हर पल्ले में। याद रखिएगा, नहीं तो आपका पल्ला स्मूथली नहीं चल पाएगा। तो ये गया बात सिंगल रोलर्स का। अब आते हैं नेक्स्ट टाइप में, जो कि होता है डबल एडजस्टेबल रोलर्स। ये एक रोलर में ही दो चक्का रहता है और ये खुद ब खुद खुद को एडजस्ट करता है। अब ये फैसिलिटी इसमें क्यों दिया गया है? बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग विंडो के फ्रेम लगा देते हैं पर वो वाटर लेवल पे नहीं लग पाता। और वाटर लेवल पे अगर आपका विंडो का फ्रेम नहीं लगा है तो विंडो का फ्रेम के ऊपर चलने वाले पल्ला यानी सैश जाम तरीके से चल सकता है, क्योंकि आपका प्रोफाइल थोड़ा हिला हुआ है। और इसमें हम लोग यूज़ करते हैं डबल एडजस्टेबल रोलर्स, जो कि खुद को विंडो के अलाइनमेंट के साथ ढाल लेते हैं और खुद को वाटर लेवल में एडजस्ट कर लेते हैं ताकि आपका विंडो का पल्ला स्मूथली चल पाए।
अब इसे बहुत सारे लोग डोर्स में भी यूज़ करते हैं और इसे बहुत सारे लोग विंडोज़ में भी यूज़ करते हैं। पर याद रखिए, जैसा मैंने पहले कहा था, सिंगल व्हील को भी बहुत सारे लोग डोर्स में यूज़ करते हैं। तो उसी तरह इसको भी अगर आप स्लाइडिंग डोर्स में यूज़ करना चाहते हैं तो आपको हर एक पल्ले के नीचे दो के बजाय चार चक्का यूज़ करना पड़ेगा और तभी जाके लोड प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो पाएगा और आपका डोर सैश स्मूथली चल पाएगा। और इसका भी हाइट लिमिटेशन है, विद लिमिटेशन है। इसमें आप चौड़ाई में 300 मिलीमीटर से ज़्यादा पल्ला नहीं बना सकते और हाइट में 1850 मिलीमीटर से ज़्यादा पल्ला नहीं बना सकते डोर के फ्रेम में। और विंडो में आप कोई भी साइज़ बना सकते हैं और विंडो में आप डबल ग्लास भी इस चक्के के साथ यूज़ कर सकते हो। डबल ग्लास बहुत भारी होता है, पर उसका लोड डबल एडजस्टेबल रोलर्स अच्छे से ले पाते हैं। तो जब भी आप डबल ग्लास यूज़ करें तो उसमें डबल एडजस्टेबल रोलर्स ज़रूर यूज़ करें। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं डबल एडजस्टेबल डोर रोलर पे। अब डबल एडजस्टेबल डोर रोलर का एक खासियत है, ये बहुत ही चौड़ा होता है और बहुत ही इसका हाइट ज़्यादा होता है, इसीलिए इसे सिर्फ और सिर्फ डोर सैश में ही यूज़ किया जाता है। इसे आप विंडो सैश में नहीं यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका डोर का पल्ला बहुत ही बड़े साइज़ का है या फिर आपका डोर का पल्ला में डबल ग्लास यूज़ किया गया है या फिर ऐसे ही आप डोर स्लाइडिंग बना रहे हैं तो आप उसमें double adjustable door rollers use कर सकते हैं। इसे आप विंडो में इसलिए यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि इसका थिकनेस डोर सैश में फिट होने लायक ही बनाया गया है। इसे आप विंडो सैश में यूज़ नहीं कर पाएंगे। और इसको आप पीछे से एडजस्ट भी कर सकते हो। ये एकमात्र व्हील होता है जिसको आप एडजस्ट कर सकते हो हाइट को अप डाउन करने के लिए डोर में। तो इसीलिए डोर जब भी आप बनाते हो, हम रेकमेंड करेंगे कि आप डबल एडजस्टेबल डोर रोलर ही यूज़ करें। इसके बाद आता है मस्कीटो नेट का रोलर। अब मस्कीटो सैश के लिए जो रोलर होता है वो बहुत ही सिंपल होता है, छोटा होता है और सिंगल रोलर होता है। इसको यूज़ किया जाता है मस्कीटो नेट के सैश को स्लाइड करने के लिए। अब रोलर्स खरीदने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा और वो क्या है मैं अब आगे बताने वाला हूँ। नंबर वन, हर एक रोलर अलग-अलग विड्थ के साथ आता है ताकि वो अलग-अलग विंडो के सीरीज में एडजस्ट हो सके। थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। सपोज आपका रोलर का चौड़ाई 16 मिलीमीटर भी हो सकता है, आपके रोलर का चौड़ाई 14 मिलीमीटर भी हो सकता है। दोनों मार्केट में अवेलेबल है, पर आप कौन से कंपनी का प्रोफाइल इस्तेमाल कर रहे हैं और उसका क्या सीरीज है, उसके हिसाब से आप रोलर को चॉइस कीजिएगा। या तो ये आप प्रोफाइल कंपनी से पूछ सकते हैं कि आपके प्रोफाइल में कौन से सीरीज़ का माल है, इसलिए मुझे कितने चौड़ाई का रोलर खरीदना है, या फिर आप हार्डवेयर कंपनी से एक सैंपल मंगवा सकते हैं दोनों रोलर्स की और आपके प्रोफाइल में बिठा के देख सकते हैं कि कौन सा वाला प्रॉपरली एडजस्ट हो रहा है और कौन सा वाला प्रॉपरली उसमें सेट हो रहा है। उसके बाद ही रोलर्स का ऑर्डर कीजिएगा, नहीं तो बहुत सारा माल आप ऑर्डर कर चुके होंगे, आपके घर पे आ जाएगा, आपके फैक्ट्री में आ जाएगा, उसके बाद आपको पता चलेगा अरे हमारा सीरीज़ के साथ ये रोलर का विड्थ तो मैच ही नहीं करता है। फिर इसको वापस करना पड़ेगा, वो लोग वापस लेंगे कि नहीं लेंगे, बहुत बड़ा लफड़ा हो जाएगा। इसको अवॉइड करने के लिए पहले सैंपल ला के टेस्ट कर लीजिए या फिर आपके प्रोफाइल कंपनी को इसके बारे में अच्छे से पूछ लीजिएगा कि उनके प्रोफाइल में कौन से थिकनेस का यानी कौन से विड्थ का रोलर्स आपको यूज़ करने पड़ेंगे। दूसरा पॉइंट, अगर आप कोई ऐसे जगह पे विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं जो सी के बहुत सामने है, मतलब समुंदर के बहुत सामने है, या फिर कोई ऐसा जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होता है, तो उस जगह पे आप जो भी रोलर यूज़ करें वो 304 ग्रेड स्टील का होना चाहिए, नहीं तो आपका रोलर बहुत ही जल्द जंग पकड़ लेगा और आपका रेपुटेशन खतरे में आ जाएगा। इसको टेस्ट करना बहुत ही सिंपल है। एक छोटा सा मैग्नेट लीजिए और आपके रोलर के मेटल बॉडी जहाँ पे है वहाँ पे उसे छू के देखिए। अगर वो चुंबक को खींचता है तो इसका मतलब वो 304 नहीं है। अगर वो चुंबक को खींच नहीं पाता है तो समझ लीजिएगा वो 304 ग्रेड स्टील से बना हुआ है। और तीसरा और आखिरी पॉइंट, अगर आपका विंडो या डोर का सैश बहुत भारी है जो कि आप फैक्ट्री में बनाते समय ही महसूस कर पाएंगे, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप आपके नीचे का जो ट्रैक प्रोफाइल है उसके ऊपर एल्युमिनियम ट्रैक का इस्तेमाल ज़रूर करें। अब एल्युमिनियम ट्रैक का इस्तेमाल अगर आप करते हो तो आपको आपका जो रोलर है वो ग्रूव्ड लेना पड़ेगा। रोलर दो प्रकार के आते हैं, एक फ्लैट आता है, दूसरा ग्रूव्ड आता है। आपको ग्रूव्ड रोलर का इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि वो एल्युमिनियम ट्रैक के ऊपर बराबर से स्मूथली चल पाए। तो आपका पल्ला जितना भी भारी हो, अगर आपने एल्युमिनियम ट्रैक लगाया है और ग्रूव्ड रोलर का इस्तेमाल किया है तो वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा और आपका कस्टमर सेटिस्फाइड भी रहेगा। तो चलिए, आज आपको इतने सारे इन्फॉर्मेशन देना था रोलर्स के बारे में। आशा करता हूँ आप सबको इससे बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो आगे फिर मिलेंगे ऐसे ही एक इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। जय हिंद।